Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आज हम लोग 501 जो बुक आपकी कोड कोड जो 501 है वो वाली बुक जो आपकी NIOS DELED की चल रही है उसमें थर्ड यूनिट को आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। और अभी तक हम लोग शॉर्ट नोट्स के द्वारा डिस्कस कर रहे थे, काफ़ी लेंदी भी वीडियो हो रही थी। और दूसरी चीज़ है कि एक तो पहले से नोट्स बनाने पड़ते हैं, उसके बाद फिर रिकॉर्ड करना पड़ता है, ठीक है। नोट्स बनाने में भी काफ़ी समय लग जाता है, इसीलिए आज से हम लोग इसको, ये बुक जो है आपकी बुक है, इसी से पूरा आपको डिस्कस करेंगे आपके साथ। एक यूनिट को दो वीडियो में कंप्लीट करेंगे। आज देखिए आप लोग देख सकते हैं इस यूनिट में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे शिक्षा अधिकार आरटीई अधिनियम है वो भी है, पाठ्यचर्या से संबंधित चीज़ें हैं, और इसके अलावा शिक्षा का अधिकार अधिनियम से भी संबंधित चीज़ें हैं, संविधान का छियासीवां संशोधन, सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो के लास्ट में आपका जैसा भी रिस्पॉन्स हो आप लोग जरूर बताइएगा, आपको कोई सजेशन हो वो भी आप लोग दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है, जैसा आपको विदित है कि प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत छः वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चों की शिक्षा आती है। दूसरे शब्दों में इसका तात्पर्य है कि प्रथम कक्षा से आठवीं कक्षा तक की शिक्षा, इसमें कक्षा एक से पाँच तक निम्न प्राथमिक तथा कक्षा छः से आठ तक उच्च प्राथमिक प्राथमिक शिक्षा कहलाती है। प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण से अभिप्राय है, कुछ लोग के मन में ये होगा कि सार्वत्रिकरण की अवधारणा क्या है, क्या मतलब है इसका, क्या होता है सार्वत्रिकरण। तो इसका मतलब है प्रारंभिक शिक्षा को देश के प्रत्येक बच्चे के लिए उपलब्ध कराना, चाहे वह किसी भी दर, जाति, धर्म, मानव जाति समूह, लिंग अथवा सामाजिक आर्थिक स्थिति से संबंधित हो, मतलब भेदभाव रहित एक शिक्षा है, उसी को शिक्षा का सार्वत्रिकरण कहा जाता है, ठीक है। शिक्षा सभी प्रकार के मानव के विकास का प्रगति का आधार होती है। यह समस्त मानव समस्याओं के प्रति सर्वाधिक पैना हथियार तथा सबसे मजबूत ढाल होती है, ठीक है। शिक्षा के अभाव में मानव जीवन अर्थहीन हो जाता है। यह शिक्षा ही है जिसके माध्यम से हम उस ज्ञान तथा उन कौशलों को ग्रहण करते हैं जिससे हम एक सार्थक जीवन व्यतीत करने योग्य बनते हैं। क्योंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश है, अतः न्याय, समानता तथा स्वतंत्रता हमारे संविधान के निर्देशक सिद्धांत हैं। आप इस बात से सहमत होंगे कि किसी को शिक्षा के अधिकार से वंचित करना एक बहुत बड़ा अन्याय है। अतः हमारे जैसे एक लोकतांत्रिक तथा मत निरपेक्ष देश में कम से कम प्राथमिक शिक्षा का सार्वत्रिकरण अत्यधिक महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। अब आगे यहाँ से इस इंपॉर्टेंट चीज़ है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 45। इसमें देखिए अनुच्छेद 45 बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। इसमें है भारतीय भारत में मानव विकास के प्रत्येक पहलू पर ध्यान दिया गया है। संविधान के अनुच्छेद 45 के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष, अनुच्छेद 45 में ही ये लिखा है कि 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है। आप इन तथ्य से भी अवगत होंगे कि प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण का प्रावधान हमारी सभी पंचवर्षीय योजनाओं का एक अनिवार्य भाग रहा है। सरकारी, गैर सरकारी एजेंसियां, स्वैच्छिक या स्वयंसेवी संस्थाएं अब भी इस कार्य में लगी हुई हैं तथा सभी के लिए शिक्षा प्रावधान करना एक लक्ष्य जिसे प्राप्त करना है।
आगे देखते हैं, आगे है प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण के लक्ष्यों की प्राप्ति की असफलता के कारण। असफलता के कारण क्या क्या है इसके लिए, ठीक है। तो असफलता के कारण क्या है, प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण के लक्ष्यों को अप्राप्त के कुछ कारण नीचे दिए गए। क्या क्या कारण है? एक तो जनसंख्या विस्फोट, बहुत ज़्यादा जनसंख्या हो गई है, ठीक है, इसलिए यह संभव नहीं हो पा रहा। दूसरा है गरीबी, गरीबी भी एक रीज़न है इसका। कृषि आधारित अर्थव्यवस्था, ठीक है, संप्रेषण का अभाव, मतलब कम्युनिकेशन जो है, संप्रेषण का मतलब कम्युनिकेशन, ठीक है, एक दूसरे से बातचीत करने का अभाव, मतलब जो चीज़ें पहुंचाने का कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन की जो अभाव है। बेरोजगारी भी एक इसका रीज़न है। ड्रॉप आउट, विद्यालय छोड़ने वाले बच्चे, अपव्यय तथा प्रति प्रगतिरोध। जो देखिए विद्यालय छोड़ने का कारण कई बार बेरोजगारी है, ठीक है, गरीबी है, ये सब कारण इसमें आ जाएंगे ड्रॉप आउट में। जागरूकता की कमी तथा अज्ञानता, लिंग संबंधी पक्षपात की लड़कियां पढ़ रही हैं। मैंने कई स्कूलों में ऐसा देखा है कि देखिए लड़का इंग्लिश मीडियम पढ़ रहा है और लड़की प्राइवेट, मतलब एक सरकारी स्कूल में पढ़ रही है, ठीक है, ऐसा मैंने कई जगह ऐसा देखा है, ठीक है। लिंग संबंधी पक्षपात में ये हो गया। जीवन में स्थायित्व का अभाव और युद्ध स्तर पर प्रयास का अभाव, सही से इसके लिए प्रयास भी नहीं किया जा रहा, ठीक। अब देखिए प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण के लक्ष्यों की अप्राप्ति के कारण क्या क्या है। जनसंख्या विस्फोट देखिए इसके बारे में है। शिक्षा के संख्यात्मक विस्तार तथा विद्यालयों के नेटवर्क के बावजूद देश की में संख्या प्रत्येक बालक तक नहीं पहुंच पाई, ठीक। विकास की दर जनसंख्या वृद्धि की से पीछे रह रही है। जैसा आपको मालूम है कि जनसंख्या में तीव्रता से आए वृद्धि से जीवन के सभी आयामों आयामों में समस्याएं उत्पन्न हुई हैं। गरीबी, गरीबी में वही बात जो हमने आपसे कही कि हजारों ऐसे माता पिता हैं जिनके लिए अपने बच्चों को विद्यालय में भेजना आर्थिक रूप से उनके बस की बात नहीं है। उनके बच्चों को जीवन यापन के लिए छोटी उम्र में ही काम पर भेजना पड़ता है, ठीक। तो ये तो रीज़न सीधा सीधा है। कृषि आधारित अर्थव्यवस्था, इसमें क्या है, गरीबी तथा आधुनिक प्रौद्योगिकी के अभाव में बहुत से माता पिता अपने बच्चों को खेतों पर कार्य करने के लिए भेज देते हैं, ठीक है। तो एक तो ये हो गया कि मजदूरी करवाते हैं, मतलब अब मजबूरी है, ठीक है, उनके पास अगर उन्हें खाना है तो खेतों में काम करना ही पड़ेगा, ठीक। एक तो ये दिक्कत हो गई। संप्रेषण का अभाव, सुदूर पहाड़ी तथा जनजातीय क्षेत्रों में सरकारी एजेंसियों तथा लोगों के बीच संप्रेषण का बड़ा भारी अभाव होता है। इन क्षेत्रों में रहने वाले बच्चों के लिए शिक्षा के लिए कोई आसान पहुंच नहीं होती है। स्थानीय एजेंसियां तथा गैर सरकारी संस्थाएं भी इस स्थिति में नहीं होती हैं कि वे ऐसे कठिन क्षेत्रों में बच्चों की शिक्षा का प्रबंध कर सकें, अतः ऐसे बच्चे शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते। बेरोजगारी भी एक रीज़न है। इसमें क्या है कि बेरोजगारी की वजह से क्या होता है कि यहाँ पर लिखा है बहुत से माता पिताओं की यह धारणा होती है क्योंकि यह बहुत सारे शिक्षित बच्चों को रोजगार नहीं मिल पाता है तो अपने बच्चों को विद्यालय में भेजने का कोई औचित्य नहीं है। मतलब ये लगता है कि बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है, पढ़ा लिखा के भी क्या कर लेंगे, ठीक है। तो ये इस सोच की वजह से भी बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं।
अभिप्रेरणा का अभाव, इनमें कोई संदेह नहीं है कि सरकार विद्यालय जाने वाले बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, छात्रवृत्ति, अन्य सुविधाएं देकर प्रोत्साहित करती है, फिर भी अभिभावकों में अपने बच्चों को विद्यालय भेजने संबंधी उचित अभिप्रेरणा का अभाव होता है। ऐसी अभिप्रेरणा, देखिए प्रेरणा आए कहाँ से, जैसे बेरोजगारी की बात हो रही है, जैसे अभी तक क्या है नौकरी के बारे में होता है कि अगर पढ़ेगा तो नौकरी लग जाएगी, और जब बेरोजगारी जितनी बढ़ेगी उतना फिर ये चीज़ और बढ़ेगी कि बहुत ज़्यादा पढ़ाने से क्या मतलब है क्योंकि नौकरी तो लगनी नहीं, ठीक। ड्रॉप आउट, ड्रॉप आउट या फिर अपव्यय और प्रति प्रगतिरोध। प्रायः हम देखते हैं कि यद्यपि बच्चे विद्यालय में पंजीकृत तो हो जाते हैं, मतलब उनका रजिस्ट्रेशन हो जाता है, पर वे किसी न किसी कारण के बीच के कारण विद्यालय छोड़ देते हैं। अप-, अपव्यय तथा प्रगतिरोध बच्चों की प्रारंभिक स्तर की शिक्षा की पूर्ति के लिए बहुत बड़ी बाधा उत्पन्न करते हैं। फिर है जागरूकता की कमी तथा अज्ञानता। इसमें क्या है, शिक्षा के शिक्षा के मूल्य के प्रति अभि अनभिज्ञता तथा अज्ञान एक अभिशाप है। हमारे समाज में बहुत से अभिभावक मानव जीवन में शिक्षा के महत्व को महसूस नहीं करते हैं और इसी अज्ञान का फल है कि वह अपने बच्चों को विद्यालय में नहीं भेजते हैं, ठीक है, पंजीकृत ही नहीं कराते हैं, नाम ही नहीं लिखवाते हैं, ठीक। बहुत से ऐसे अभी भी ऐसे पिछड़े क्षेत्र हैं जहाँ पे ये चीज़ें दिक्कत होती हैं। लिंग संबंधी पक्षपात, हमारे देश में बहुत से राज्यों में महिला साक्षरता की दर पुरुष साक्षरता की दर से काफ़ी कम है और बहुत से समाजों में लिंग भेद संबंधी पक्षपात स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। हम प्रायः देखते हैं कि परिवार में लड़कों की शिक्षा को प्राथमिकता दी जाती है जबकि लड़कियों की शिक्षा की अवहेलना की कर दी जाती है। इससे भी अधिक लड़कियों की दैनिक घरेलू कार्यों में माँ की सहायता का उत्तरदायित्व भी लेना पड़ता है और इसके अतिरिक्त अपने से छोटे भाई बहनों की देखभाल भी करनी पड़ती है। तो एक रीजन ये भी हो गया लिंग संबंधी। जीवन में स्थायित्व का अभाव, मतलब कुछ जनजातियाँ तथा खानाबदोश के पास आज भी घर का अभाव है, उन्हें रोजी रोजी रोटी की तलाश में दर दर की ठोकरें खानी पड़ती है। आप लोगों ने देखा होगा कुछ आदिवासी या जनजातीय जो लोग होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कई कई जगह टेंट लगा के रहते हैं, बस्ती उनकी बस्तियाँ मलिन बस्तियाँ, ये सब आप लोग सुनते रहते होंगे। वो आज यहाँ टेंट लगा के रह रहे हैं, कल कहीं और रह रहे हैं, फिर ऐसे ही उनका खाना बदोश जीवन होता है। उनके बच्चे तो ये मान के चलिए कि कभी ज़िंदगी में पढ़ ही नहीं पाते, ठीक। तो एक रीज़न तो ये हो गया। आगे है भारतीय संविधान का छियासीवां संशोधन। अब इसमें क्या है, वर्ष 2002 कब आया था, वर्ष 2002 में आया था। इस चीज़ को आप लोग नोट नोट करते रहा करिए। भारतीय संविधान का छियासीवां संशोधन, ठीक है, 2002 में आया था। इसमें ब्यौरा दिया गया, ठीक है, संविधान संशोधन छियासीवां संशोधन अधिनियम 2002। इसमें क्या क्या था, लघु शीर्षक तथा प्रारंभ में क्या कहा गया, इस अधिनियम को संविधान छियासीवां संशोधन अधिनियम 2002 पुकारा जाए या उस तारीख से लागू होगा जिसकी अधिसूचना केंद्रीय सरकार अपने सरकारी गजट के द्वारा जारी करेगी। फिर है नए अनुच्छेद इक्कीस ए का सन्निवेश, मतलब बाद में इसमें जोड़ा गया था इक्कीस ए, ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट ए, ये पैंतालीस अनुच्छेद पैंतालीस के अंतर्गत ही, सॉरी छियासीवें संशोधन के द्वारा ही जोड़ा गया था। संविधान के अनुच्छेद 21 के पीछे निम्नलिखित अनुच्छेद शामिल किया जाएगा। शिक्षा का अधिकार इक्कीस ए, शिक्षा का अधिकार ये इक्कीस ए में था, ठीक है। राज्य छः से चौदह वर्ष के तक की आयु के बच्चों के निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा, जिसे राज्य कानून के द्वारा निर्धारित करेगा। अनुच्छेद 45 का नए अनुच्छेद द्वारा प्रतिस्थापन। संविधान के अनुच्छेद 45 को निम्नलिखित अनुच्छेद से प्रतिस्थापित कर दिया जाएगा। छः वर्ष की आयु से नीचे के बच्चों के लिए पूर्व बाल्यकाल देखभाल और शिक्षा का प्रावधान, इसका उत्तरदायित्व तो राज्य का होगा जब तक कि वे बच्चे छः वर्ष के नहीं हो जाते। फिर आगे है इसमें अनुच्छेद इक्यावन ए का संशोधन। इसमें क्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में धारा जे के पश्चात निम्नलिखित धारा जोड़ दी जाएगी। कौन सी, इनमें क्या क्या है? संविधान संविधान के छियासवें संशोधन को, जिसे 2002 में अनुमोदित किया गया था और जिसके अंतर्गत 6 से 14 वर्ष तक की आयु के बच्चे, सभी बच्चे निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है, अधिसूचित किया जा चुका है। इसके अतिरिक्त निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम, जिसे भारतीय संसद ने 2009 में पारित किया था, ठीक है, आर्ट क्या निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, ठीक है, की अधिसूचना भी जारी कर दी गई ताकि छियासवें संशोधन को लागू किया जा सकता है। इसके बाद वर्ष 2002 में यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर से देखिए, वर्ष 2002 में छियासवें संशोधन अधिनियम के द्वारा अनुच्छेद 21 ए को जोड़ा गया। इसके द्वारा प्राथमिक शिक्षा का अधिकार स्वतंत्रता के अधिकार का भाग बन गया। जो प्राथमिक शिक्षा का अधिकार है वो किसके अंतर्गत आता है? स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत, ठीक है, जिसके अनुसार 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। अनुच्छेद 21 का संबंध जीवन की सुरक्षा तथा वैयक्तिक स्वतंत्रता से है। अनुच्छेद 21 के बाद अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया। अनुच्छेद 21 ए में 6 वर्ष से 14 वर्ष तक के आयु के सभी बच्चों के लिए शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकारों की श्रेणी में सम्मिलित करता है, ठीक है। अनुच्छेद इक्यावन ए में नागरिकों के लिए 10 मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया। इस संशोधन के माध्यम से ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ दिया गया, जिसके अनुसार सभी माताओं, पिताओं या अभिभावकों का यह कर्तव्य है कि वे 6 से 14 वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करें। अतः अपने बच्चों आश्रितों को शिक्षा के अवसर प्रदान कराना अब प्रत्येक नागरिक का मूल कर्तव्य बन गया। ठीक है, पहले 10 थे, फिर ग्यारहवां एक जोड़ दिया गया था। अब देखिए क्या है, आर टी ई एक्ट 2009, ठीक है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। इसमें क्या है, 26 अगस्त, कब ये हुआ था देख लीजिए, कब पारित किया गया था, 26 अगस्त 2009 को भारतीय संसद ने शिक्षा के संबंध में एक, एक ऐतिहासिक अधिनियम पारित किया, जिसे शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 कहा जाता है। प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण के लक्ष्यों के अप्राप्ति के दृष्टिगोचर भारत सरकार की ओर से यह सर्वाधिक प्रतिष्ठित पग था। परंतु संभवतः आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि कोल्हापुर महाराष्ट्र में छत्रपति साहू जी महाराज ने सन 1902 में 6 से 14 वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य अनिवार्य शिक्षा संबंधी अधिनियम पहले ही तैयार कर दिया था तथा लागू भी कर दिया था। सन 1918 में वल्लभ भाई पटेल ने सार्वत्रिकरण शिक्षा को एक अधिनियम पारित करवाकर बॉम्बे के सभी बॉम्बे के सभी परिषदों में निःशुल्क और अनिवार्य कर दिया था। महात्मा गांधी की शिक्षा की बुनियादी शिक्षा प्रणाली ने भी, जिसे वर्धा योजना के नाम से जाना जाता है, बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का समर्थन किया। महात्मा गांधी के तर्क के सॉरी महात्मा गांधी के तर्क के अनुसार जिस प्रकार निःशुल्क वायु तथा जल का प्रत्येक नागरिक का अधिकार है, उसी प्रकार प्रत्येक बच्चे के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए और बच्चे के कल्याण का ध्यान रखना समाज और सरकार दोनों का ही कर्तव्य है। यहाँ से देखते हैं, हमारा देश संयुक्त राष्ट्र द्वारा सन उन्नीस सौ उनसठ में घोषित बच्चे के अधिकारों का समर्थन करता रहा है, समर्थन रहा, समर्थक रहा है। अतः भारत ने सन उन्नीस सौ चौहत्तर में बच्चों पर एक राष्ट्रीय नीति अपनाई, यूनिसेफ 2005, जिसका शीर्षक था आशंकित बचपन, चाइल्डहुड चाइल्डहुड अंडर थ्रेट के अनुसार पाँच वर्ष के पाँच वर्ष से चौदह वर्ष के मध्य सात दशमलव दो करोड़ बच्चे बुनियादी शिक्षा की पहुंच से बाहर हैं। अतः बच्चों के अधिकारों को सुनिश्चित करने तथा इस संबंध में संयुक्त राष्ट्र की घोषणा के प्रति वचनबद्धता के प्रत्युत्तर में भारत सरकार ने बच्चों के अधिकार की सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन किया। प्रत्येक बच्चे को अपने अस्तित्व, विकास तथा भागीदारी का अधिकार है। एक जिम्मेदार नागरिक तथा अध्यापक के रूप में हमारा यह परम कर्तव्य है कि बच्चों के अधिकारों की रक्षा की जाए। ठीक है, आगे देखते हैं बच्चे के अधिकार क्या क्या हैं। बच्चे के अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र की घोषणा के अनुसार कुछ महत्वपूर्ण अधिकार निम्नलिखित हैं। कौन कौन से हैं? जीवित रहने का अधिकार। बच्चे के अधिकारों में क्या क्या आता है? जीवित रहने का अधिकार, राष्ट्र स्वास्थ्य और देखभाल का अधिकार, राष्ट्रीयता का के नाम का अधिकार, पोषण का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, शोषण के सुरक्षा का अधिकार, अभिव्यक्ति का अधिकार, उपेक्षा से बचाव का अधिकार, माता पिता के साथ रहने का अधिकार, सूचना का अधिकार। आगे है इसमें छः से चौदह वर्ष तक की आयु के प्रत्येक बच्चे को प्रारंभिक शिक्षा के पूर्ण होने तक उसके निकट के प्राथमिक विद्यालय में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार होगा। सेकंड है, प्रारंभिक शिक्षा के पूर्ण होने तक किसी भी बच्चे से किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं लिया जाएगा। किसी भी कारण से यदि कोई बालक जिसकी आयु छः वर्ष से अधिक है अपने प्रारंभिक शिक्षा को पूर्ण नहीं कर पाया है और बाद में वह कक्षा में प्रवेश चाहता है तो उसकी आयु के अनुसार की कक्षा में वह प्रवेश पाने का अधिकारी होगा। ठीक है, यदि उस विद्यालय में जहां किसी बच्चे ने प्रवेश पाया है प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करने की सुविधाएं उपलब्ध नहीं है तो उसे किसी अन्य नज़दीक के विद्यालय में जहां ये सुविधाएं उपलब्ध हैं प्रवेश पाने का अधिकार होगा। ऐसे बच्चे हमें ऐसे बच्चे की हर संभव सहायता करनी चाहिए। यदि किसी बच्चे को राज्य के अंदर या बाहर एक विद्यालय से दूसरे विद्यालय में प्रवेश पाने की आवश्यकता पड़ती है तो उसे अपनी इच्छानुसार स्थानांतरण का अधिकार होगा। एक अध्यापक के रूप में हमें ऐसे बच्चों की हर संभव सहायता करनी चाहिए। संबंधित विद्यालय के मुख्याध्यापक या प्रभारी से या उपेक्षा अपेक्षा होगी कि वह बच्चे को स्थानांतरण प्रमाण पत्र जारी करे। यदि कोई प्रभारी इस मामले में विलंब करता है तो उसकी सेवा नियमों के अधीन उस पर अनुशासनात्मक कार्रवाई हो सकती है।
आयु प्रमाण पत्र के अभाव में किसी बच्चे को किसी विद्यालय में प्रवेश नहीं, प्रवेश मना नहीं किया जा सकता है। यदि संभव हो तो हमें बच्चे के आयु प्रमाण पत्र पाने में सहायता करनी चाहिए। इसे ब-, बच-, इससे बच्चे को भविष्य में भी सुविधा मिलेगी। प्रवेश की अंतिम तिथि के समाप्त होने पर भी किसी बच्चे को प्रवेश से वंचित नहीं किया जा सकता और एक अध्यापक के रूप में हमारा यह कर्तव्य है कि आवश्यकता अनुसार हम बच्चे की पढ़ाई पूर्ण कराएं। हम किसी भी बच्चे को शारीरिक, शारीरिक दंड या मानसिक प्रताड़ना नहीं दे सकते। ठीक है, तो ये यहाँ पे पॉइंट्स थे। इसके बाद है अगली हेडिंग है अध्यापक की भूमिकाएं तथा उत्तरदायित्व। ठीक है, जैसा कि आपको विदित है कि विद्यालय के निर्विघ्न संचालन में अध्यापक की भूमिका बड़ी महत्वपूर्ण होती है। जैसे अध्यापक होंगे वैसा ही विद्यालय होगा। यह एक अनुभूत सत्य है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत अध्यापक की भूमिका निम्नलिखित है। क्या क्या है अध्यापक की भूमिका? विद्यालय में आने के नियमित और समयबद्ध होना चाहिए। विद्यालय, विद्यालय आने में, ठीक है, निर्धारित समय से समस्त पाठ्यचर्या को पूरा कराना, पूरा जो आपका सिलेबस है उसको निर्धारित समय में पूर्ण कराना, प्रत्येक बच्चे की अधिगम योग्यताओं का आकलन करना तथा प्रत्येक बच्चे को अधिगम अवसर प्रदान करना, बच्चों के अभिभावकों माता पिताओं से नियमित रूप से बैठक करना और उन्हें बच्चे के समग्र निष्पादन कार्य तथा प्रगति से अवगत कराना, उन सभी प्रकार से सहायता करना जिससे बच्चा भय से, मानसिक आघात, सदमा से तथा दुश्चिंता से मुक्त रह सके तथा प्रयास करना चाहिए करना ताकि बच्चा अपनी मानसिक तथा शारीरिक योग्यताओं का विकास कर सके। बच्चे का व्यापक तथा सतत मूल्यांकन करना। यदि आप अपने कर्तव्यों से चूक करेंगे तो आप पर अनुशासनात्मक कार्रवाई हो सकती है। पाठ्यचर्या संपादन के लिए नवाचारी विधियों जैसे खेल विधि, निर्देशन, भ्रमण तथा रचनात्मक विधियों का प्रयोग उपयोगी होगा। कोई भी विधि जो अपनाई जाए वह बाल केंद्रित होनी चाहिए। मात्र निर्धारित कर्तव्यों को पूरा करना शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए पर्याप्त नहीं है। इसके लिए आपको और अधिक निष्ठा, शक्ति, लगन से एक सक्रियकर्ता के रूप में कार्य करने की आवश्यकता है। ठीक है, तो यही चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। एक अध्यापक के कर्तव्य देख लेते हैं क्या है। नियमितता तथा समयबद्धता, बच्चों की पहचान करना तथा उनके कार्य क्षेत्र में पंजीकृत करना, बच्चों की आवश्यकता और योग्यताओं की पहचान करना, क्योंकि बच्चों की देखिए आवश्यकताएं भी अलग होती हैं और योग्यताएं भी अलग होती हैं। ठीक है, वैयक्तिक भिन्न विभिन्नता वाली बात यहाँ पे आ गई। बच्चों की सृजनात्मकता की पहचान करना, उनका पोषण करना, अभिभावकों को अभिप्रेरित करना, ये सारी चीज़ें वही चीज़ें हैं जो ऊपर वाली चीज़ें लिखी हैं। कुछ चीज़ें यहाँ पे स्पेशल दी गई हैं, जैसे शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के पालन में अधिकारियों से समन्वय करना, विद्यालय के अभिशासन तथा प्रबंधन में भागीदार बनना, एक मेंटर के रूप में कार्य करते हुए संसाधनों का सही उपयोग करना, सामाजिक परिवर्तन के कर्ता के रूप में कार्य करना। ठीक है, तो यही सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। आगे है विद्यालय अभिशासन तथा प्रबंधन। अब इसमें है आपको यह सदैव याद रखना चाहिए कि विद्यालय का अभिशासन तथा प्रबंधन एक महत्वपूर्ण पक्ष है। यदि आप विद्यालय का प्रबंधन ठीक से नहीं कर पाते हैं तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के उद्देश्यों व लक्ष्यों की प्राप्ति नहीं कर पाएंगे। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में विद्यालय के उपयुक्त प्रबंधन तथा अभिशासन संबंधी बहुत से प्रावधान हैं। इस अधिनियम से यह स्पष्ट रूप से उल्लिखित है कि किसी भी ऐसे विद्यालय को मान्यता नहीं दी जाएगी जिसमें प्रभावी रूप से शिक्षा प्रदान करने संबंधी मानक या मानदंड पूरे नहीं होते। इसका अर्थ है कि विद्यालय में अनिवार्य ढांचागत तथा शैक्षिक सुविधाएं होनी चाहिए। माँ को बच्चे का प्रथम शिक्षक कहा जाता है और यह जानकर आप प्रसन्न होंगे कि विद्यालय की प्रबंधन समिति में 50% महिलाएं होंगी और प्रबंधन समिति के अधिकांश पदाधिकारी तथा सदस्य माता पिता के वर्ग से चुने जाएंगे। प्रबंधन समिति निम्नलिखित कार्य संपादित करेगी। देखिए निम्नलिखित कार्य कौन से हैं, आप लोग यहाँ देख सकते हैं। विद्यालय के कार्य संचालन को मॉनिटर करना, विद्यालय विकास योजना को तैयार करना तथा उन्हें अनुशंसित करना, विभिन्न स्रोतों से प्राप्त अनु, अनुदान राशि को मॉनिटर करना, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के लक्ष्यों के प्राप्ति हेतु मिशनरी की तरह कार्य करना। ठीक है, आपसे अपेक्षा है कि आप विद्यालय में अभिशासन में सहायता करें या सुनिश्चित करना कि सभी पात्र बच्चे विद्यालय में पंजीकृत हैं तथा वे अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूर्व तक विद्यालय नहीं छोड़ते। अध्यापकों और प्रबंधन समिति का संयुक्त दायित्व है। यद्यपि अनियमितता तथा ड्रॉप आउट एक चुनौती है, परंतु आप बच्चे को बच्चे को तथा उनके माता पिता को अभिप्रेरित करके इस पर काबू पा सकते हैं। ठीक है, ये सब चीज़ें थी। अब लास्ट आज की हेडिंग लास्ट यहाँ तक हम लोग देख लेंगे। ठीक है, इसको देख लेते हैं, फिर नेक्स्ट कल हम लोग अगली वीडियो लेके आएंगे उसमें आगे का। ठीक, पाठ्य चर्चा तथा मूल्यांकन संबंधी अनिवार्यताएं। इस स्तर की पाठ्यचर्या में बच्चों के न्यूनतम मूल कौशलों तथा अभिवृत्तियों के विकास की अपेक्षा होती है। पाठ्य चर्चा पाठ्यचर्या जो है वो बाल केंद्रित तथा बच्चे के दैनिक जीवन से जुड़ी होगी। यह इतनी लचीली होनी चाहिए कि विभिन्न योग्यताओं और और अलग अलग सामाजिक आर्थिक स्थिति से संबंधित बच्चों की आवश्यकताओं और अपेक्षाओं को समायोजित कर सके। यह पाठ्यचर्या समावेशी हो ताकि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की आवश्यकता की पूर्ति कर सके। इस पाठ्यचर्या का निर्माण शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में प्रतिष्ठापित मूल्यों के अनुरूप होना चाहिए। यह इतनी सक्षम हो कि बच्चों के ज्ञान, क्षमता तथा प्रतिभा का विकास कर सके। आप इस विचार से सहमत होंगे कि पाठ्यचर्या क्रियाकलाप द्वारा अधिकम का विकास होना चाहिए। इसमें खेलकूद, क्रीड़ा आदि के लिए पाठ्य के लिए तथा पाठ्य सहभाग सहगामी क्रियाकलाप के लिए अनिवार्य पर्याप्त अवसर हो। फिर है, जब तक बच्चा अपनी प्रारंभिक शिक्षा को पूर्ण नहीं करता उसकी कोई बाह्य परीक्षा नहीं ली जाएगी। प्रत्येक बच्चे को अगली कक्षा में चढ़ा दिया जाएगा, परंतु इसका यह अभिप्राय बिल्कुल भी नहीं है कि मूल्यांकन की उपेक्षा कर दी जाएगी। शिक्षा की गुणवत्ता के प्रति आपको बहुत ध्यान देना होगा। यद्यपि इसमें कोई उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण प्रणाली नहीं है, तथापि शिक्षा के स्तर को कायम रखना होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चे का समग्र विकास करना है, अतः बच्चे के ज्ञान, क्षमता और प्रतिभा को बढ़ाना हमारा दायित्व है। हमें ध्यान रखना होगा कि बच्चे में स्वीकारात्मक अभिवृत्तियों तथा जीवन के सकारात्मक मूल्यों का विकास हो। हमें उसमें विभिन्न कौशलों को प्रोत्साहित करना क्रियाकलाप तथा अधिगम द्वारा तथा अन्वेषण की भावना का विकास करना चाहिए। ठीक है, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही रहेगा। आगे हम लोग अब पढ़ेंगे ये सारी चीज़ें। ठीक है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की जो नियमावली है उसके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आएंगी उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। जो थर्ड यूनिट है वो आज, आज आधी हो गई है, कल आधी जो बची हुई है वो कल कंप्लीट हो जाएगी। थर्ड यूनिट भी आपकी कल कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, अब बुक से ही पढ़ाएंगे इसलिए डेली वीडियोस आ जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों के मन में कोई सवाल हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।